दोस्तों आपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें कि हम लाते रहते हैं नहीं बिजनेस आइडियाज और नहीं जनकारी केवाल आपके लिए बहुत सारे विडियों देखे हैं लेकि वुडियों में आपको पूरी जनकारी नहीं बेए और आपके मन में कितने अदूरны मैं इस वीडियों में आपके उन्हीं सवालों को पूरा करने के कोशिश करें इसलिए एगर आप पेपर कप बिजनेस सोब में करना चाहते हैं या फिर अगर आप पेपर कप का बिजनेस सुल करना चाहते हैं तो प्लीज गुर्यों पे लास्तर बने लिए और अगर फिर भी कोई सवाल और दूरा रह जाता है तो आप कमेंट करके भी पूर सकते हैं दूस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि पेपर कप का ज्यादा तब इसमाल चाय, सूप और जूस की दुकानों पे पाटी और संसंग में आइस्क्रीम इंडस्ट्री, रेस्टोरेंट, रेलिवेस, मूटर्स और भी दूसरे जगों पे काफी मात्रा में किये जाता है और इस वज़े से आपको पता चलता है कि मार्केट में इसकी दिमांड पहुए है दिमांड चेक करने के बाद आपको जूरूत हो कि एक सर्वे करने की और सर्वे से आपको यही पता चलता है कि आपके एरिया में किस तरह के पेपर कप की दिमांड सबसे ज़्यादा है रिस्टूरेंट होटल की रिक्वार्मेंट अलग होती है, सवर्वी के बाद आपको आपके एरिया की रिक्वार्मेंट पता चल जाएगी, और जब आप मसीन का ओडर करेंगी तो आप अपनी जुरुत की हिसाब से मसीन सप्लायर से मसीन और मसीन का मोल्ड ओडर कर सकते हैं, अपने इंडिया में पेपर के बहुत सावे मैनिफेक्चर हैं, जिसमें ITC, खना, सेंचुरी बड़े मैनिफेक्चर हैं, और इनके डिस्टिगूटर आपको हर बड़े सहरी में मिल जाएं, दोस्तों पेपर के बिजनेस में, पेपर के लिए दो तरह का पेपर लगता है, प ब्लैंक के लिए जो पेपर लगता है, उसका प्राइस 80-90 रूपीज पर केजी तक उतार, और वही बोटन का प्राइस पजगता से 80-80 रूपीज पर केजी के हिसाब से होता है, जो लोकेशन और सप्लाया के हिसाब से कम और ज्यादा होता है, दोस्तों बाग करें मिनिफेक मेनिफेक्चरिंग चार प्रोसेस में की जाती है, पहले डिजाइन, दूसरी प्रिंटिंग, तीसरी डाइपेटिंग और चौती पेपर कप मेनिफेक्चरिंग, जैसा कि मैंने बताया कि पेपर कप की मेनिफेक्चरिंग शुगती है पहले हम कस्तमर का डिजाइन त्यार करत सकते हैं और यह प्रिंटिंग आप चाहिए तो आज Soon-ब और से भी करवा सकते हैं इससे आपके प्रिंटिंग के सैट अप कंशा कर च内रा और बचालेगा और उन्हीं यह machine अलगल size of production capacity के साथ उपलाता है जैसे 20 inch into 26 inch, 22 inch into 32 inch, 25 inch into 37 inch, 35 inch into 42 inch या 42 inch और market में जो machine है वो एक घंटा में 800 बार पंच करने से लिए के 3000 तक पंच कर सकती है machine का price भी उसके size और production capacity के इंसाब से कम और ज्यादा होता है इसलिए आप अपने budget के इंसाब से machine खरी सकते हैं और machine में electronic पैनल लगा होता है जिसके जड़ी आप punch करने की timing में इसेफ कर सकते हैं कि कितने सेकेंड के बाद यह machine punch करें दोस्तो पंची machine से निकले ब्रैंक के जड़िये paper cup machine दोरा paper cup की manufacturing की जाती है दोस्तो गर बात करें production capacity की तो नॉर्मत यह paper cup की machine एक घंटे में 2000 से 4000 का production करती है जो machine की production capacity पर depend करता है आप सुगात में एक machine से सुखू कर आड़े और production को बढ़ाते हुए और भी machine खरीच सकते हैं दोस्तो paper cup machine से निकले तयार paper पको आप pack कर market में sale करने के लिए भेज सकते हैं तो paper cup business लिए एक यादू skilled operator और एक technician की जुरूत होगा क्योंकि skill operator के जलिए आप product की quality और wastage को control रह सकते हैं और अगर आपका skilled operator अच्छा होगा तो आपके finish product की quality और भी अच्छी हो 37 cup में leakage और दूसरी problem भी नहीं है इसलिए आपके पास एक skill operator होना जोल रही है और आपका production और profit margin maintain रहे हैं दूसरो production के बाद packaging के लिए plastic पानी या क्रुगटिट बॉक्स का यूज कर सकते हैं कब के packaging के लिए और कोसिस करेंगी plastic पनी की thickness का होगा ताकि आप plastic पनी खरीते हैं वक्त अगर आप पर के जित जारा पनी पासके और पनी में pack करने के बाद आप box के लिए low thickness box single ply के यूज कर सकते हैं और इसका फाइदा ये होगा कि box आपको सस्ता में और आपकी packaging cost कम आईगी और ये एक important factor क्योंकि आपकी cost जितनी कम आईगी आपका profit margin उतना बड़ेगा दूसरो paper का business में आप जितने भी छोटे छोटे छ जिसमें paper 70% और bottom 30% होता है और इस हिसाब से आपके एक cup के production cost 14 पैसे के आसपास आती है जो थोड़ा कम और जड़ा भी हो सकता है raw material के price के हिसाब से या दूसरे factor से और other expense जोडने के बाद जैसे electricity, labor charge, transportation, per cup की cost 21-22 पैसे per cup हो जाती है और जिससे आप 5-10 पैसे per cup के profit margin के साथ आगे बेश सकते हैं market competition की हिसाब से और अगर आप एक paper cup machine के जड़िये पर घंटे 15 सक भी त्यार करते हैं 75 ml के तो आप 24 घंटे में 36 जर कप त्यार कर सकते हैं और महीने में 26 दिन काम करके 9 लग 36 जर कप त्यार कर सकते हैं और उसी हिसाब से आप अपने profit margin को पहनी बार प्रियूम इतना है नहीं निवीद करता हूं कि अपनी गुरी जूर पसंद आई होगी तो प्लीज गुडियो को लाइक और शेयर करना ना पूलियो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आडियस पहुंचे सबसे पहले आपके पूले